हेलो फ्रेंट्स वर सेगेंड विल्कम बैक इन माईट्यूब चनल दोस्तों मैं हुआ अकाश्पंड और आप देख रहे हैं यूनिक सिविले आने बेक यूर्शल्फ यूनिक आपको अपना क्या होगा सब्सक्राइब अगेगे अगर आप डाउन्लोड नहीं कर पा रहे हो तो तो नीचे कमेंट करना, next video में मैं आपको बदाओंगा किस तरीके से आप एक्चंसर को डाउनलोड करके लगा सकती हो, इस बीडिए में देखो किस तरीके सा लगाना है अगर एक्चंसर डाउनलोड हो चुका है तो कि हो ऌसे adel अब तक के रेविड की structure के सारे विडिऊ से मैंने आपको बताया कि अगर आपको किसी जगा पर एंफोस्मेंट लांना है तो structure पर जाएék और structure पर जाने के बाद grids पर जाएए और grids पर जाने के बाद यहां से grids को ड्राक करेए मैं grille को ड्रा कर देता हूं एक ग्रीड यहांस ले लिए हमने और इसके बाद मेरा रेविट थोड़ा बहुत ज्यादा ही हैंक कर रहा है उसका रिजन है मेरे पास अभी रेविट का दो वर्जन में ले लिए है 18 वी और 20 पी है तो अगर आप ऐसे चलाएंगे तो आपको हैंक करेगा बहुत ज्यादा पी अब इसमें क्या करते हैं हम लोग यहां पर इसका नेम एडिट कर देते हैं ओर यह सब तो मैंने आपको रेविट के लास्ट वीडियो से बताया हुआ है पूरा का पूरा उर ओडि सिश्च एक कॉल्म लेते थे हम लोग यहां से क्लॉम लेते थे और क्लॉन लेने के बाद सपोज यह कॉलम लिला है मैं 18 by 12 का और एक कॉलम ऐसे ले लिया हमने एक कॉलम यहां से लिया और एक कॉलम यहां से लिया तो इस तरीके से कॉलम्स तो हम लोग ले सकते थे और फिर यहां से हम लोग बीम पे जाते थे और बीम पे जाने के बाद यहां से स्टील की बीम से लेते थे सब्सक्राइब आपको बताने वाला हूँ तो कम्प्रीट देखिएगा इसमें आटोमेटिक रैंफोर्चम्ट पढ़ने वाला है देखिए यहां पर आपको सब्सक्राइब करता है और यहां पर क्लिक कर दिया है इसक बाद अगर आप इसको 3D में देखेंगे तो it looks like a normal बीमें कॉलम्, अभी तक में जो इसका सेक्षान लाप आ पे रैन्फोर्स्में, लागाता। दिखाता हूं। इस एक्सेंशंचन के थो आतोमेटिक रैन्फोर्स्मेंट , qoアप डाउन्डोड करना पड़े हूं. यह आप बीज्ड टोंटीनियूस फुटिंग में reinforce bar में parapet में pile cap में piles में retaining walls में slab में slab openings में slab corners में slab openings में spread footing में wall corners में और wall में अपने आप automatic लगा सकते हैं कैसे आप सोच रहोंगे आपके पास यह नहीं है तो कैसे आपको ले आना भी मैं बताऊंगा सबसे पहले हम लोग यहां से ले ले थे columns तो हमने बाकी सब कुछ automatic लगाने वाला हूँ तो यहां पर जैसे आप column पर क्लिक करेंगे तो column की setting open होगी उसमें आप बताईए कि आपको बार जो लेने हैं कैसे लेने हैं कितने लेने हैं यह देखिए यह बोला है no element selected means हमने element को select करना हम लोग भूल गए थे तो आपको element को select करके रखना है फिर जाना extension पर और कुछ नहीं सेम होई columns पर क्लिक कर देना है और जब select करके करेंगे तो फटा फट यह लगा देगा इससे यह होता है कि आपका time बसता है बहुत ज्यादा time बसता है और automatic आपका काम हो जाता है मिलागे देखिए यहां पर आईए अब देखिए ट्रल वाई 18 का था आपको पता ही ठेक है अब यहां पे इसके बार्स रहेंगे यहां पर आप दे सकते हैं कि नम्बरा बार्स अमको कितने चाहिए बार पैरवेटर्वेटर्स उसके बाद आप यहां पर hook का एंगल दे सकत यहांब देखें! NB कितने है? TOO! यह क्या होता है? NB इसने बार कितने चाहिए! इसके बाद यहां पर आपके पास होता है ne X via S baka M ti A ba P में और यहां पर उपक्र यहीं पूछेगा कि यहां से लिए लिए होंगक स फायदा नीक्ष्किन करें आप इसके ऊपर क्लिक करके यह देक है अगर आपका reinforcement उपर गैपिंग ज्यादा है, spacing आपके उपर ज्यादा है, नीचे कम spacing तो ये ले लिजे, middle में आपका spacing ज्यादा है, और corner corner में कम है, तो इसको ले लिजे सबसे बहतरी नहीं रहता है, मैंक से हम लोग यही यूज़ करते हैं, इसमें दोस्तों ये SN है, SN मतलब ये जो बीच के बार से, इनके बीच की spacing आप यहां से read कर सकते हैं, ये ST है, ST क्या होता है, ये देखे उपर के जो बार से, उनके बीच की spacing यहां से read कर सकते हैं, और यहां से read कर सकते हैं, और ये एक ही है, इसके बाद L T, L T मतलब इनके बीच के distance क्या है वो L T है, तो इस तरीके से अब L T आ गया, तो आपको L N माइनस हो जाएगा, तो अपने आप पता चल जाएगा L N कितना है, और एक अच्छी चीज़ आप यहां है कि Ties up to Slap कर सकते हैं, आप जैसे Slap तक यहां पर Ties पूरा को इस तो इसको लेते हैं, वहां से extrem इरिया है, हर एक 스트eyअ के एरिया यहां पर बतादेगा और इहां पर नमबर्स चाहिए, आप बता दोंगे तो बेंधों धो ilk रखें सेटिंग की आपको इतना इतना चाहिए तो calculate कर लेगा सिर्फ इसके बाद आपको okay करना है कोई दूसरा काम नहीं आपने कुछ भी नहीं किया दो मिनिट के अंदर आपके पूरे के पूरे कॉलम के उपर reinforcement लगने वाला है यह हाँ यह टाइम जरूर लेता है यह देखि कि आपका account login करना है account login करने के बाद all product and services पर जाना है आपको all product and services पर जाने के बाद यहां पर आपको rabbit पर क्लिक करना है देखिए यहां पर आएंगे नीचे आपको हर एक चीज़ का इसे क्लिक कर सकते हैं बट आपको रभी rabbit का चाहिए तो यह देखिए आपको रेविट कहा गया वाई रिस के नीचे आओ यह है रेविट इस पर क्लिक करेंगे तो यहां से यह download हो जाएगा व आपको जो औरजन रहेगा उसके recording आपको रेविट एक्सेंशन डाउनलोड करना है आप एक बार डाउनलोड करिए अगर आपस नहीं होता है तो आप सब वापस वीडियो पाईएगा और नीचे कमेंट करिएगा अगर आपका response मुझे अच्छा मिला तो मैं step by steps आपको करके दिखाऊंगा response in the sense आपको ज्यादा लोगों तक share करना है कम से कम 300 likes इसके उपर आएंगे तो मैं आपको बदाऊंगा कि इसको proper step wise कैसे डाउनलोड करना है डाउनलोड करके दिखाऊंगा आपको 300 likes तो बनता है इतने मेहनत करने के लिए इसको share करिए दोस्तों के साथ और ए इसकी से आप क्या कर सकते इसको एडिट कर सकते है जैसा live और नीचे चाहिए और नीचे कर सकते मुझे चाहिए तो इस तरीके से हमने क्या किया इसको लगा दिया आप आप सोच रहे हो कि सर इसमें आपने कितने mm के बार लगाने तो पताया ही नहीं बड़ा असान है select करो और select करने के बाद इसके property box पर जाओ और यहां पर edit type पर जाओगे तो कितने mm के बार आपको डालना है अब यहां पर suppose मैंने column के लिए 60 naming को बार डालना है 60 naming करके कर दिया यह 63 inches अप्लाई करोगे जितने duplicates रहेंगे अगर नंबरा बार चाहदा है इधर भी है इधर भी है इधर भी है तो duplicate बना लो 12 inches जो भी आप बार डालने हो यहां पर आपको बार का edit हो जाएगा और यह पूर यहां पर आपको 8 mm क्लिक करके ok करना है और यह दिखिया आपका 8 mm अब्गेट हो गया ठीक है और इसको भी 8 mm कर दीजेगा देख लिए इसको एक बार हुआ है की नहीं हुआ है और यह 8 mm में नहीं हुआ है तो फिर से वही फोर लिख दीजे और ok कर दीजे मैं ऐसे नाम 8 mm, ok इस तरीके सब ग्रेट कर लेगा और फिर उसके बाद यहां पर क्लिक करेंगे तो यह complete बन जाएगा अब इसी तरीके साब नीचे भी कर सकते हैं और इसके बाद मैं बताता हूँ आपको बीम के बारे में क्योंकि आप कर लोगे मुझे लगता है और next video में मैं इसका estimation कै कैसे करते हैं वह भी बताऊंगा जो next to next आएगा उसे में बताऊंगा पर प्लीज सपोर्ट करते रहो आज चैनल को जो भी लोग नए है सब्सक्राइब करते रहो क्योंकि आपका ही सपोर्ट मुझे फिर से energy देता और वापस मुझे लेके आता आपके पास तो देखिए यह कर दो सारा का सारे सेटिंग सिसके अंदर आपको मिल जाएगा सिर्फ आपको एक बार सेट करना है हर बार उसी सेटिंग को बार-बार लगाते चले यह देखिए यह साइज यह बीम की इस टिरस पर गये और यहां पर इसके बाद स्टीर डिस्टिवियूशन आपको क्लिक कर करना है यहां पर देखो यह लिखा हुआ है कि यहां से पढ़िया है पर DL यह देखे DL S1 S2 अब गवर आपको S1 और S2 set करना है तो यहां से set कर दीजे है कई-ři सकर bhat बार ऐसे होते हैं जिसमें यह वाला बीमल में क्या हो रहा है पास-पास हैं करले सब्करल करें कि देखे हैं आप दीच्छेनटी और इसके बाद एस है के लाग तरीके से इस तरीके से तूझे कर देखिंग तो इसके बाद राइट के लिए आप राइट को यूज कर सकते हैं और अब सब्सक्राइब करना क्योंकि प्रेडियो करने की बाद जब आप करोगे तो इसका जो तरीका होगा दूसरा रहा गा मलब आपको छोड़ा से चरिव लगे लगे रहे है lle कैसे हो गया तो नीचे कमेंट करके बताय करो सर यह नहीं हो रहा मेरे से स्वीडीयो में मनें उसको सलोसन बता सको आपको तो यह देखिए यहां पर आपको इस तरी के से लोर बार अगः डालना है थो लोर बार डाल सकते हैं इनके लिए पर यहां पर आपको नमबर कितने डालने हैं यहां पर कितने डालने हैं एक स्ट्राव नाम से जानते है एक्स्ट्रावार ठीक है वीडियो को दो बार देख सकते हों अगर मैं जल्दी बोलाओं क्योंकि टॉपिक पढ़ाय है इसको मैंने क्लिक किया, यहां से यह extra bar पढ़ गया, यहां पर क्लिक किया, यह extra bar पढ़ गया, additional bottom bar चाहिए, तो bottom भी add कर सकते हैं, span चाहिए, middle में चाहिए, lepping होए रहə है, तो ले लीजे, यहां पर चाहिए तो ले लीजे, सारी setting यहां पर लिखी हुई है, तो कुछ भी पढ एरिया भी यह तोटल अलग अलग दिखाता है और इसको करने के बाद जब आप इसे एक को जाए कि मेरा सब कुछ हो गया मैंने वार्ष के डिवीजन भी आप दे दिया मालों देना है तो देने के लिए क्लिए करना है और नहीं देना है तो बंद कर रखो एडिशनल बार में यह देखिए टॉप बार है ऐसे और इनके साइजेस अब यहां पर दिये हैं नंबर्स कितने चाहिए उसके वो दे दीजे आप यहां पर जब सब कुछ हो के हो जाए तो ओके कर दिजे अब अगर मैं बता रहूं अगर आप इसको स्केच करेंगे बनाएंगे तो क्या बोलत होता चला जाएगा बहुत ही आसान है प्रैक्टिस करिए नहीं आता है जो नीचे कमेंट करिएगा किसार यह चीज में पुझे प्रॉलम हाई फिर से बता दीजिए मैं डेफिनेटली फिर से बताने की कोशिज करूँगा और साथी साथ इसको डाउनलोड कर लिजे यहां प देखिए फिल्टर आना चाहिए एपडेट्स ब्यॉर्ण पर यह लिंक आप ध्यान से देख लीजिए यहां पर जाकर आप डारेट कर सकते हैं देखिए एड़ फिल्टर एड़ फिल्टर में आपको आपको चाहिए कोई भी वर्जन मालो 18 चाहिए आपको मुझे 18 चाहिए यहां पर यह नीची मुझे रेविट एक्स्टेंशन यह यह नहीं और बढ़ जाओ यह देख रहे हैं आपको 115 MB क्या है इसको डाउनलोड कर लेंगे आटोमेंटिक इंस्टॉल हो जाएगा इंस्टॉल होने के बाद आप रिस्टार्ट कर दिजेगा सिस्टम को यहां पर प लोगों साथ और ऐसे ही बने रहे हैं यह चैनल पर कल मिलेंगे कल हम लोग बताएंगे इसमें किस तरीके इसको डाउनलोड करना है प्लग-इन को इस्टे बाइस्टे साथ अगर आप कमेट अच्छे लाइक अगर आपका रिस्पांस आता है तो मैं क्या करूंगा इसके इस सब्सक्राइब करने के बाद आपको यूजर पर जाना है और यूजर में जाने के बाद आपको फिर एक्स्टेंसर मिल जाएंगे वहां से डाउनलोड करो आपका जो भी रेविट कवर्जन रहेगा उसके अगर आप डाउनलोड नहीं कर पाओगे तो प्लीज नीचे आपको मज़ा हैगा और आपको भी लगेगा यार इतना कुछ है इसके अंदर हमको कितना कम पता था चलिए आप इसको वीडियो को लाइक के दिए फटापट मिलते हैं से रेस्ट वीडियो में जै हिंद जै भारत